नमस्कार। आज केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपना पांचवा और प्रधानमंत्री Narendra Modi की दूसरी सरकार का आखिरी पूर्ण बजट पेश किया। यह बजट पूरी तरह से चुनावी होने की उम्मीद थी और यह पहले से अनुमान लगाया जा रहा था कि इसमें ढेर सारी लोक लुभावन घोषणाएँ होंगी, क्योंकि अगले साल सरकार को लोकसभा चुनाव में जाना है और उससे पहले इस साल 10 राज्यों के विधानसभा चुनाव होने हैं। तो उस लिहाज से जो अनुमान था, जो उम्मीदें थीं, ये बजट बिल्कुल उसी तरह का है। इसमें ढेर सारी लोक लुभावन घोषणाएँ हैं। इसमें सरकार ने अपना खर्च बढ़ाने की घोषणा की है ताकि विकास की गति बढ़े, ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार पैदा हो और एक फील गुड का माहौल देश में बने। इसके अलावा कई छोटी-छोटी ऐसी घोषणाएँ हैं जो समाज के अलग-अलग वर्गों को सकारात्मक तरीके से प्रभावित करेंगी। तो ये जैसी कि उम्मीद थी, उस उम्मीद के हिसाब से ये एक सकारात्मक और चुनावी बजट है, लोक लुभावन बजट बजट है, फील गुड बजट है। इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा छिद्रान्वेषण करने के लिए बहुत कुछ नहीं है, बहुत कुछ आलोचना के लिए भी नहीं है। बजट की शुरुआत केंद्रीय वित्त मंत्री ने जिन बातों से की, उन्हीं से अंदाजा लग गया कि यह बजट किस दिशा में जाने वाला है। उन्होंने सबसे पहले भारत को जी बीस देशों की अध्यक्षता मिलने के का जिक्र किया। उन्होंने ये बताया कि अब भारत दसवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था से आगे बढ़ के पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। उन्होंने बताया कि अब ये जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्य अन्य योजना थी जो जिसके तहत इक्यासी करोड़ गरीबों को पाँच किलो अनाज मुफ्त दिया जा रहा है, वो योजना एक साल तक और जारी रहेगी। उन्होंने ये भी कहा कि ये अमृतकाल चल रहा है और अगला 25 साल जो अमृतकाल है, यानी आज़ादी के 100 साल पूरे होने के होने तक का जो समय है, ये बजट उसका ब्लूप्रिंट है। तो इसलिए ये आप मान के चलें कि इसमें कोई तात्कालिक लक्ष्य नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको अभी हासिल कर लेना है अगले एक महीने या तीन महीने या एक साल में। ये जैसा उन्होंने कहा कि ये ब्लूप्रिंट है आगे के आगे के समय का, जो अमृतकाल है उस समय का। तो ये कई इसमें अब इस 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 पॉजिटिव नोट के साथ उन्होंने अपना बजट भाषण शुरू किया था और वो पूरे भाषण के दौरान वो वो पॉजिटिव पॉजिटिव नोट और वो उस तरह की पॉजिटिव बातें दिखती रहीं। वित्त मंत्री ने इस बजट में अपनी सात प्राथमिकताएँ बताई, सरकार की सात प्राथमिकताएँ हैं। पहले उन सातों प्राथमिकताओं को हम पढ़ देते हैं, फिर उसके बाद उसमें जो सबसे पॉजिटिव है या जो सबसे फोकस का एरिया है, जो सबसे महत्वपूर्ण प्राथमिकता है, उस पर चर्चा करेंगे हम लोग। सरकार की जो सात प्राथमिकताएँ हैं इस बजट में, उसमें पहली प्राथमिकता इंक्लूसिव डेवलपमेंट की है, समावेशी विकास की, जिसका जिक्र करते हुए अपने अंग्रेजी के भाषण में उन्होंने हिंदी का ये जुमला बोला कि वंचितों को वरीयता। ये उस उस समावेशी विकास का है, ये इंक्लूसिव डेवलपमेंट का जो पहली प्राथमिकता है। दूसरी प्राथमिकता लास्ट माइल डिलीवरी की है, मतलब आखिरी आदमी तक कोई भी सरकार की योजना है उसका लाभ कैसे पहुंचेगा।
तीसरा इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट का है। ये सरकार का सबसे ज़्यादा फोकस का एरिया है, जिस पर हम लोग आगे विस्तार से बात करेंगे। यह है कि बुनियादी ढांचे के विकास में जो सरकार निवेश करेगी। चौथा है unlocking unlocking national nations potential, जो इस देश की क्षमताएं हैं। यह दुनिया का सबसे ज़्यादा युवा आबादी वाला देश है और इसी साल हम लोग दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाला देश भी बनेंगे। तो जो इसका श्रम संसाधन है, मानव संसाधन है, जो इसके उसकी दूसरी संपदाएं हैं, उनको अनलॉक करने का, उनका अधिकतम इस्तेमाल करने का। पांचवा ग्रीन ग्रोथ का है, विकास मतलब हरित विकास, जिसमें हरित ऊर्जा एक बड़ा फोकस है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। छठी चीज है यूथ पावर, युवा शक्ति, जिसका हमने पहले वो उसी में आएगा अनलॉकिंग नेशंस पोटेंशियल में चौथे में, और सातवां फाइनेंशियल सेक्टर है। तो ये सात प्राथमिकताएं हैं सरकार की जो वित्त मंत्री ने आज अपने बजट में बताई। अब इसमें जो सबसे ज्यादा फोकस का एरिया है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट, बुनियादी ढांचे में निवेश। सरकार विकास की गति को बनाए रखना चाहती है, जैसा कि एक दिन पहले आर्थिक सर्वे में आया कि साढ़े पाँच प्रतिशत का विकास होगा, जीडीपी की दर साढ़े पाँच प्रतिशत होगी। हालांकि वो पिछले तीन साल में सबसे कम दर है विकास की। पिछले साल सात प्रतिशत से ऊपर थी विकास दर और उसके पहले आठ दशमलव सात प्रतिशत। लेकिन सबको पता है कि वो जो कोरोना से प्रभावित, कोरोना की मार वाला जो सबसे पहला साल था 2020 और 21 का, उसमें विकास दर निगेटिव चली गई थी। तो उसके बेस पर आठ दशमलव सात प्रतिशत विकास दर कुछ नहीं होती है। उस हालांकि तकनीकी रूप से ये कह सकते हैं कि पिछले तीन साल में सबसे कम विकास दर रहेगी 6.5 परसेंट की इस साल, लेकिन उसको भी हासिल करने के लिए सरकार किसी और पर निर्भर नहीं रहना चाहती है कि विदेशी निवेश आएगा, लोग अपने लोग खर्च बढ़ाएंगे, पैसे निकालेंगे, कारोबारी इन्वेस्ट करेंगे, उस चक्कर में नहीं है सरकार। सरकार अपना खर्च बनाए बढ़ाएगी। सरकार ने पिछले साल, जो पिछला साल खर्च गुजरा, जो गुजर रहा है ये चालू वित्त वर्ष है, इसमें सात लाख करोड़ रुपए खर्च किए थे, लेकिन इस साल सरकार दस लाख करोड़ रुपया खर्च करेगी। उसमें पिछले साल के मुकाबले तैंतीस प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। जो कैपेक्स एक्सपेंडिचर है, जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, उसमें कैपेक्स है जो, उसमें उसमें तैंतीस प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। वो बढ़ के अब दस लाख करोड़ रुपया हो गया। सरकार वो खर्च करेगी और उससे विकास का पहिया चलेगा। तो ये एक सबसे सकारात्मक बात इस बजट की कह सकते हैं कि जिसके जरिए सरकार को अपना आर्थिकी का पहिया आगे चलाना है। इसके साथ ही जो कुछ और चीजें हैं जो जो सकारात्मक है, जिनकी जिनका लोग इंतजार कर रहे थे, पिछले आठ साल से एक इंतजार हो रहा था आयकर स्लैब बदले जाने का, वो भी वित्त मंत्री ने बदल दिया। उन्होंने कहा सबसे आखिर में ये घोषणा होती और सबसे ज़्यादा देर तक लोकसभा में इस पर तालियां बजती रहीं जब उन्होंने कहा कि अब पाँच लाख की बजाय सात लाख तक की आबादी पर आमदनी पर, माफ़ करिएगा, सात लाख तक की आमदनी पर अब कोई आयकर नहीं देना है। और इसके बाद उन्होंने ये आयकर किसी आयकर छूट की सीमा बढ़ा के पाँच लाख से सात लाख करने के बाद उन्होंने स्लैब्स भी बताए। पहले के छः स्लैब्स के मुकाबले अब पाँच स्लैब्स कर दिए गए हैं। वो वो स्लैब्स भी उन्होंने बताए और किस तरह से अब आयकर का भरना आसान हो जाएगा ये भी उन्होंने बताया।
तो ये कुछ चीज़ें हैं जो बहुत अच्छी हैं, जिनके थ्रू लग रहा है, जिनके ज़रिए लग रहा है कि ए, सरकार सकारात्मक मैसेज दे रही है रोजगार पैदा करने के लिए, विकास दर बढ़ाने के लिए, आम आदमी की जेब में पैसे डालने के लिए या आम आदमी के हाथ में कुछ पैसे बचाने के लिए। ये इस बजट का मुख्य फोकस का एरिया था, थ्रस्ट का एरिया था। जो दूसरा एरिया है, दूसरा क्षेत्र है, वो ये प्राथमिकता है ग्रीन ग्रोथ की। सरकार ने, वित्त मंत्री ने इस पर भी काफ़ी बातें कही और उन्होंने हरित ऊर्जा को लेकर के बहुत विस्तार से अपनी बजट में अपने चर्चा की। उन्होंने उन्होंने पैंतीस हजार करोड़ रुपया एनर्जी ट्रांजिशन के लिए रखा है, मतलब हरित ऊर्जा की तरफ बढ़ने के लिए सरकार पैंतीस हजार करोड़ रुपया खर्च करेगी। इसके अलावा उन्नीस हजार सात सौ करोड़ रुपया सरकार खर्च करेगी हाइड्रोजन ईंधन के लिए, हाइड्रोजन एनर्जी के लिए। और लद्दाख में ग्रीन एनर्जी पर सरकार बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए खर्च करेगी। तो ये कुल मिलाकर के कोई सत्तर लाख सत्तर हजार करोड़ रुपए के करीब है जो ग्रीन एनर्जी से जुड़ा हुआ सरकार का एक्सपेंडिचर है। सरकार ने जो उधर कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाया है उसके साथ उसी में सर, उसी में उन्होंने ये भी ऐलान किया कि इस बार रेलवे को दो लाख चालीस हजार करोड़ रुपए का उसका टोटल आउटले होगा। तो ये सब खर्च बढ़ाते गई है सरकार, लगातार हर जगह खर्च बढ़ाते गई है। और आर्थिकी का विकास का पहिया आगे बढ़ाने के लिए भारत सरकार जो खर्च बढ़ा रही है और ग्रीन एनर्जी ग्रीन डेवलपमेंट की तरफ जो बढ़ रही है, उसके अलावा जो एक दूसरा रास्ता है वो रास्ता है कर्ज का। सरकार ने क्रेडिट की लिमिट भी बढ़ाई है, हर जगह कर्ज देने की लिमिट बढ़ाई है। वो एमएसएमई जो है, जो लघु सूक्ष्म और मझोले उद्योग हैं, उनके लिए एक नौ हजार करोड़ रुपए का कॉर्पस फंड बनाया सरकार ने और बिना किसी कोलेट्रल के जो कर्ज दिया सके दिया जा सकेगा उसके लिए दो लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया है वित्त मंत्री ने। तो ये कर्ज के जरिए भी एक विकास की गति को, आर्थिकी की गति को, उसके पहिया को चलाने के लिए एक जो है ये सरकार की योजना है। सरकार ने एमएसएमई को भी और एग्रीकल्चर सेक्टर में भी क्रेडिट का लिमिट जो है या क्रेडिट का जो प्रोविजन है वो बढ़ा दिया है। उसके जरिए सरकार को वो विकास की गति बढ़ानी है। अब सवाल है कि सरकार कैपिटल एक्सपेंडिचर 10 लाख करोड़ रुपए करेगी, उसने रेलवे का आउटले दो लाख चालीस हजार करोड़ रुपए का कर दिया, ग्रीन एनर्जी के ऊपर वो सत्तर हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा का खर्च करने जा रही है, उसने ये एक सौ के करीब अलग ट्रांसपोर्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का खर्च है, क्रेडिट लिमिट बढ़ाई गई है एमएसएमई की और एग्रीकल्चर सेक्टर की। तो ये जो तमाम चीज़ें, और सरकार ने जो इस बार जो इनकम टैक्स में छूट दी है, जो सीमा बढ़ाई है, छूट की सीमा बढ़ाई है, उसको लेकर के वित्त मंत्री ने कहा कहा है कि पैंतीस हजार करोड़ का रेवेन्यू जो है फॉरगॉन हो गया, मतलब वो चला गया सरकार के हाथ से, निकल गया पैंतीस हजार करोड़ का। तो ये सब है, ये इस सब की भरपाई कहाँ से होगी? तो उसके बारे में वित्त मंत्री ने बहुत साफ शब्दों में कहा कि सरकार कर्ज लेगी और जो स्मॉल सेविंग्स की योजनाएं हैं उसमें जो पैसे जमा होंगे उनका इस्तेमाल करेगी।
उन्होंने लेखा जोखा रखते हुए सरकार का ये बताया कि अगले साल, मतलब जिसका बजट पेश हुआ है 2023 और 24 के वित्त वर्ष में सरकार का कुल खर्च सत्ताईस दशमलव दो लाख करोड़ रुपए, माफ करिएगा, सरकार की कुल राजस्व आमदनी जो होगी, कर से जो आमदनी होगी वो सत्ताईस लाख बीस हजार करोड़ रुपए की होगी, 27.2 लाख करोड़ की आमदनी होगी टैक्स से, और सरकार का टोटल खर्च होगा 45 लाख करोड़ रुपए का, यानी कुल अट्ठारह, अट्ठारह लाख करोड़ रुपए का डेफिसिट होगा। जो आमदनी है और खर्च है उसके बीच में वो आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया टाइप की स्थिति लग रही है। 27 लाख करोड़ की आमदनी है, 45 लाख करोड़ का खर्च है। तो उसकी भरपाई सरकार कर्ज लेकर करेगी और जो स्मॉल सेविंग्स में पैसे जमा होंगे बैंक्स में उसका इस्तेमाल करेगी सरकार इस, इस गैप को भरने के लिए। तो ये उसी, इसी को बताते हुए उन्होंने ये भी कहा कि जो चालू खाते का घाटा है, करंट अकाउंट डेफिसिट है, वो बढ़ेगा नहीं, इसके बावजूद वो घटेगा। अभी चालू वित्त वर्ष में जो अभी वर्ष चल रहा है 2022-23 का, जो 31 मार्च को खत्म होगा, उसमें सरकार की आमदनी 24.3 लाख करोड़ है और खर्च इकतालीस दशमलव नौ जीरो लाख करोड़ है। अभी भी 17 लाख करोड़ रुपए का डेफिसिट होगा इस वित्त वर्ष में जो चल रहा है अभी, और उसकी भी भरपाई कर्ज से ही हो रही है या बैंक्स में जो पैसे जमा है सेविंग, स्मॉल सेविंग्स के। तो इस साल जो चालू वित्त वर्ष है इसमें चालू खाते का घाटा है 6.40% का, जिसको कम करके अगले वित्त वर्ष में सरकार पाँच दशमलव नौ जीरो परसेंट पर ले आएगी। तो ये कोई, ये अगर कम हो रहा है तो ये अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं। और चुनावी साल में इतना, इतना चालू खाते का घाटा चलता है सरकार के पास, और क्या रास्ता है। और ये भी वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार प्रतिबद्ध है कि 25-26 के वित्त वर्ष तक वो साढ़े चार प्रतिशत के दायरे में ले आए चालू खाते के घाटे को। ये सर, ये उन्होंने कहा। ये मोटे तौर पर जो बजट का थ्रस्ट है, जो फोकस का एरिया है, जो प्रायोरिटी है, वो ये है। इसके अलावा कई छोटी-छोटी और अच्छी मानवीय घोषणाएं भी वित्त मंत्री ने इस बजट में की, जैसे मैनुअल स्कैवेंजिंग को जो, जो नालों में, सीवर में उतर के, सीवेज में उतर के जो इंसान सफाई करते हैं, उसको सरकार ने बंद करने की घोषणा की है कि वो बंद हो जाएगा और मशीन के जरिए सफाई होगी। ये बहुत अच्छी घोषणा है, इसका स्वागत होना चाहिए है। वित्त मंत्री ने महिलाओं के लिए, ये जो अभी वर्ष चल रहा है, आज़ादी के का अमृत 75 साल पूरे हुए हैं, और इस मौके पर जो एक, एक महिला सम्मान बचत पत्र की घोषणा की है वित्त मंत्री ने, और महिला सम्मान बचत पत्र के तहत ये, ये, ये प्रावधान किया गया है कि महिला के नाम से 2 लाख रुपए जमा हो सकते हैं 2 साल के लिए, और उस पर साढ़े सात प्रतिशत का ब्याज देगी, दे, मिलेगा उन लोगों को। तो ये एक अच्छी योजना है, इसकी घोषणा की है। तीस स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर खोलने की योजना की घोषणा की है भारत सरकार ने, ताकि युवाओं को रोजगार सक्षम बनाया जा सके। एकलव्य विद्यालय बढ़ाने की घोषणा, और इस तरह की कई एस टी स्टूडेंट्स के लिए, जो अनुसूचित जाति के, अनुसूचित जनजाति समुदाय के जो लोग हैं, उनके लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए खर्च करने की घोषणा भी की है वित्त मंत्री ने। तो ये कुछ अच्छी घोषणाएं हैं और इनकी उम्मीद की जा रही थी।
तो कुल मिलाकर के लब्बो लुआ बजट का ये है कि बजट पॉजिटिव रहा। बजट पॉजिटिव इस नाते रहा कि सरकार ने अपना खर्च बढ़ाने का ऐलान किया, एक तिहाई पिछले साल के मुकाबले एक तिहाई खर्च बढ़ा दिया, दस लाख करोड़ कर दिया कैपिटल एक्सपेंडिचर को ताकि विकास की गति चले। रेलवे का आउटले उसने ये 2.40 लाख करोड़ कर दिया और वित्त मंत्री ने कहा कि 2014 के बाद ये सबसे ज़्यादा है, उससे उससे ऑलमोस्ट नौ गुना ज़्यादा है, ऐसा वित्त मंत्री ने कहा। और और उसके अलावा क्रेडिट की लिमिट बढ़ाई उन्होंने और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को लेकर के उन्होंने काफ़ी कुछ कहा कि टेक्नोलॉजी के जरिए विकास की गति, विकास की गाड़ी भारत की चलाई जाएगी। तो कुल मिलाकर के ये चुनाव के लिहाज से एक फील गुड का बजट था, इसलिए इसमें इसमें बहुत कुछ आलोचना के लिए नहीं है। एक बजट अच्छी अच्छा बजट है और इस साल लोग इसका आनंद ले सकते हैं, इसके फील गुड कर सकते हैं, क्योंकि चुनाव के साल का ये बजट है, उन सबकी जेब में कुछ ना कुछ आना है, सबके लिए कुछ ना कुछ वित्त मंत्री ने घोषित किया है। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।